हेलो दोस्तों स्वागत आपका हमारी एक और नई धमागेदार वीडियो में दोस्तों आज अपनी इस वीडियो में मैं आपको एक जबरदस बिजनस के बारे में बताने वाला हूँ दोस्तों अगर आप खाली हो बेरोजगार हो कोई भी बिजनस करना चाते हो तो ये प्रोड़क्ट आपके लिए बहुत फायदे मंद होने वाला है दोस्तों अगर आप इसका बिजनस करोगे तो आपको बहुत फायदा मिलेगा दोस्तों आपको पता ही है आपको हमारे पास से लूज टॉफी लूज जैली लूज पोपिंस लूज लोलीपोप सब अवलेबल हो जाएंगे आपको बस जो हमारे दिये के नंबर उन पे कोल करके पूरी जानकारी लेनी है दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको ऐसे मिलने वाला है जलिए मैं बता तेता हूं कि क्या प्रोड़ुक्त और इसको किस तरहिके से पैक करता है दोस्तों यह जैली ऐसे आपको हमारे पास से मिलने वाली है यह जैली आपको हमारे पास से 106.10 kg मिलेगी एक किलो में 220196.09 चड़ते ठीक है 155 रुपे किलो 260-280 पीस आपको हमारे पास से 70 फ्लेवर मिल जाएंगे निल जाएंगे convenience्न इस विडियो में मैं आपको एक तरीका बताऊंगा आने वाली विडियो में आपको और बहुत सारे तरीके बताऊंगा तो दोस्तों आपको क्या करना है इस तरीके का पाउच लेना ये पाउच आपको हमारे पास से मिल जाएगा ये प्रिंटिड पाउच है ये एक तरफ से प्रिंटिड है अब मैं इसमें अपना हाथ डालता हूँ यह देखिए इधर से ये ट्रांस्पेरेंट है और इधर से ये प्रिंटिड है ठीक है आपको क्या करना है आपको इसके अंदर गिनके पचास पीस जैली के डाल लेने हैं ठीक है आप गिनके डाल लेना मैं ऐसे आपको डाल के समझा देता हूं 50 पीच जैली के आपने डाले एक फ्लेवर यह हो गया दूसरा फ्लेवर गुआवा का है यह भी मैं आपको डालके दिखा देता हूं मैं आपको दोस्तों वीडियो में आगे इसके प्रोफेट के बारे में बता हुआ तो दोस्तों आप इस वीडियो में एंड तक बने रहे आपने दो फ्लेवर लिए आपको क्या करना है सीलिंग मसीन से इने सील चाहिना नोहतness यह सीलिंग मसीन भी है 2 लाइन वाली सीलिंग मसीन है अगर आप इस से पैक करते हो तो यह पहुत अच्छी law टी में पैक होने वालाइब यह इस तरीके से आपको दोनों पैकेटों को सील कर लेना है यह दोस्तों सील हो गए आपको क्या करना है इस तरीके से सील करके यह देगी कितना अच्छा पैकेट लग रहा है इस तरीके से आप इन्हें सील कर सकते हो और मार्किट में सेल कर सकते हो अब इससे आपको यह कितने का पढ़ने वाला और कितने का आपको सेल करना वो मैं आपको बता देता हूँ आपको जो जैली मिलने वाली है वो मिलेगी 105 रुपे किलो एक किलो में 260-280 पीस चड़ते हैं मतलब 40 पैसे का एक पीस हो गया दोस्तों आपने इसमें 50 पीस जा ले तो आपका 20 रुपे 19 पैसे की हो गए पूरे 50 पीस जो पनी की कोश्ट आएगी वो आपकी आएगी 1.5 रुपे 1.5 रुपे की आपकी पनी हो गई तो यह हो गई 21 रुपे 70 पैसे 30 पैसे आप लेबर खर्चा मान लीजिए तो यह टोटल 22 रुपे हो गई मतलब 22 रुपे में आपका यह पैकिट रेडी हो जाता है और जो आपका मार्केट में सेल होगा यह 32 सेले के 35 रुपे के बीच में सेल होगा मतलब अगर आप 32 का भी सेल कर देते हो तो 10 रुपे आपको पर पैकिट बचेगा 10 रुपे पर पैकिट का मतलब है कि दोस्तों आप 1 किलो पे 50-55 रुपे कमा सकते हो मतलब 50-55 रुपे किलो कमा लेते हो अगर आप 100 किलो भी मंगाते हो तो आप 5,000-500 रुपे कमा सकते हो मतलब 10,500 रुपे लगा कर आप 5,500 रुपे बड़े अराम से कमा सकते हो मतलब 50% का मार्जन आप इससे कमा सकते हो 50% का margin, आपको किस विजनस में मिलने वाला है कि आपको सिर्फ इन प्रोड़क्तों में ही 50% का मार्जन मिल सकता है, किसी और प्रोड़क्तों में नहीं मिलेगा, तो दोस्तों अगर आपको यह जेली मंगवानी है, तो जेली आपको हमारे पास से मिल जाएगी, दिये गए पड़ी पेटी के अंदर हम डाल देते हैं मतलब 30 किलो की एक पेटी हो गई तो आपको इस तरीके की चार पेटी मगानी पड़ेगी मतलब 120 किलो माल 120 किलो माल आप मंगा कर अपने बिजनस की शुरुवात कर सकते हो अगर किसी की के साथ कोई प्रोब्लम है कोई नहीं मगा सकता तो हम उसे 90 किलो माल भी देते हैं मतलब 30 जैली जैली की और किसी आइटम की नहीं सिर्फ जैली की ठीक है बागी दोस्तों आपकी मर्जी जैसे आप करना चाहो आशा करता हूं दोस्तों मेरे द्वारा दी जानकर या आपको करें और अपने दोस्तों के शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी अलग दमाके तार बिजनस आइडिया के साथ